नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे नवरात्री के तीसरे दिन की कथा माता चंद्रघंटा की कथा। तो चलिए शुरू करते हैं।
माता चंद्रघंटा की कथा हिंदू धर्म में बहुत ही प्रसिद्ध है। चंद्रघंटा का नाम नवरात्रि के तीसरे दिन के पूजन में उनकी पूजा के रूप में किया जाता है। चंद्रघंटा का नाम चंद्र और घंटा से आया है, जिसका अर्थ होता है चांद की तरह चमकने वाली। नवरात्रि के दिनों में जो भी भक्त माता चंद्रघंटा की पूजा पूरे भक्ति भाव से करते हैं, उनके सभी दुख दूर हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि नवरात्रि के दिन माता चंद्रघंटा की पूजा करने से भक्तों में निर्भीकता और सौम्यता का आगमन होता है। तो चलिए सुनते हैं माता चंद्रघंटा की कथा।
ऐसा माना जाता है कि माता चंद्रघंटा की पूजा से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और दिव्य सुगंधित का अनुभव प्राप्त होता है। माता चंद्रघंटा के दस हाथ है, इसके दसों हाथ में खरग और अस्त्र शस्त्र विभूषित है। इसका वाहन सिंह है। माता चंद्रघंटा की कृपा से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। माता होने भक्तों के सभी दुख को शीघ्र ही दूर कर देती है। माता का स्वरूप शांति से परिपूर्ण रहता है। चंद्रघंटा का रूप अत्यंत सुंदर और शांतिप्रिय होता है। उन्होंने त्रिशूल और चंद्रमा की शक्ति से महिषासुर को मार डाला।
उनकी पूजा भक्तों को शक्ति और समृद्धि प्रदान करती है। डॉट चंद्रघंटा के दर्शन से मनुष्य की भाग्यशाली होती है और उन्हें शांति, संतुलन और सफलता की प्राप्ति होती है। चंद्रघंटा का चंद्रमा और त्रिशूल के साथ विराजमान रूप देवी की पूजा नवरात्रि के तीसरे दिन की जाती है और उन्हें ध्यान करने से मनुष्य की मनोकामनाएं पूरी होती हैं।